तो लास्ट वीक मैंने देखी थी aavesham और मुझे वो मूवी बहुत पसंद आई थी और आप सबको उसका रिव्यू इतना पसंद आया कि आपने जो उस वीडियो पे भर भर के अपना प्यार दिखाया ना, व्यूज के जरिए, कमेंट्स के जरिए, लाइक्स के जरिए, उसके लिए जितना भी thank you बोला जाए ना उतना कम पड़ेगा। और इसी प्यार और सपोर्ट की वजह से मुझे मोटिवेशन मिली Malayalam सिनेमा को एक्सप्लोर करने की। तो aavesham से पहले मैंने manjummel boys देखी थी और दोनों ही मूवीज बिल्कुल अलग जॉनरा की होते हुए भी मुझे बहुत अच्छी लगी। और दोनों का ये कॉमन फैक्टर जो है, दोनों ही Malayalam Movies हैं और रिसेंटली Malayalam सिनेमा जो कमाल दिखा रहा है ना, उसको देख के तो हर कोई हैरान है। पांच महीने में पांच सुपरहिट और Malayalam सिनेमा ने पहली बार थाउजेंड करोड़ से भी ऊपर का बिजनेस किया है। तो सिंस मैंने रिसेंटली देखनी स्टार्ट करी है तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि नेक्स्ट कौन सी देखनी चाहिए। तब आप सबने कमेंट्स में जो भर भर के सजेशंस दिए ना, तो मैंने तीन ऐसी मूवीज उठाई जिनका रिकमेंडेशन मुझे सबसे ज्यादा आया था और वो तीन मूवीज हैं।
अरे रुको जरा, सबर करो।
आई थिंक उसके लिए आपको वीडियो देख लेनी चाहिए। तो सबसे पहले जो मूवी है वो है premalu. इसका सजेशन तो मुझे बहुत ज्यादा मिला था और इसकी I am D B rating है 7.9। तो मैंने ये मूवी हिंदी डब में देखी और इसकी ड्यूरेशन अराउंड 2 आवर्स 36 मिनट्स की थी और इसकी स्टोरी एक रेगुलर रोम कॉम स्टोरी जैसी थी जिसमें एक सेंट्रल कैरेक्टर है सचिन नाम का लड़का जो कि चाहता है कि उसकी लाइफ में भी कोई लव इंटरेस्ट हो, वो किसी से प्यार करे, कोई उससे भी प्यार करे और इसके चलते रिजेक्शन फेस करता है, अपने फ्रेंड के साथ हैदराबाद जाता है और वहां पे उसे एक लड़की मिलती है रीनू। तो पहली नजर का प्यार, रिजेक्शन का डर, love triangle, romance, comedy, bromance और रिलेटेबल कैरेक्टर्स के साथ रिलेटेबल सिचुएशंस जैसे कि किसी पे क्रश या हार्ट ब्रेक होना, तो ये सारे एलिमेंट्स ही मूवी के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। और पिक्चर का फर्स्ट हाफ थोड़ा सा स्लो लगता है, धीरे धीरे सब कुछ बिल्ड अप होता है, लेकिन सेकेंड हाफ आते आते मूवी का पेस और एंटरटेनमेंट का लेवल दोनों ही बढ़ जाता है। और सिंस मूवी की सेटिंग हैदराबाद की है तो जिस तरीके से हैदराबाद को दिखाया गया है वो बहुत अच्छे से कैप्चर हुआ है। अगेन बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा देखने के लिए मिलता है और जितने भी एक्टर्स हैं सबका परफॉर्मेंस डिसेंट है, लेकिन एक कैरेक्टर का परफॉर्मेंस मुझे स्पेशली बहुत अच्छा लगा, वो था आदि का कैरेक्टर जिसे प्ले किया है एक्टर श्याम मोहन ने। पिक्चर में जो आदि का कैरेक्टर है वो एक ऐसे लड़के का है जो औरों को तो दिखाते हैं कि हाँ हम बहुत अच्छे हैं, बहुत जेंटलमैन हैं, बहुत डिसेंट हैं, लेकिन रियलिटी में वो बहुत टॉक्सिक होते हैं। तो पता नहीं लड़कियों को ऐसे टॉक्सिक कैरेक्टर्स ही क्यों पसंद आते हैं। तो मूवी में कुछ मोमेंट्स और कुछ सीन्स मुझे बहुत ज्यादा अच्छे भी लगे, एक नॉस्टैल्जिया वाली फीलिंग देती है। अगर आपने कभी कॉर्पोरेट जॉब करी है तो आप रिलेट कर पाओगे। लेकिन मुझे ओवरऑल मूवी में एक चीज मिसिंग लगी, वो ये कि मैं एक्सपेक्ट कर रही थी कि अब कुछ होगा, अब कुछ होगा। एक इंट्रीगिंग फैक्टर जो होता है वो मुझे मूवी में थोड़ा सा मिसिंग लगा। शायद बॉलीवुड मूवीज से ऐसी एक्सपेक्टेशन सेट हो चुकी है कि हाँ हम इस वेट में रहते हैं कि हाँ अब तो नेक्स्ट कुछ होगा, तो वो थोड़ा सा लगा। इसके अलावा जो दोनों मेन कैरेक्टर्स हैं सचिन और रीनू का, उनके बीच का बॉन्ड कैसे डेवलप होता है, किन बातों की वजह से होता है, वो आई थिंक मूवी में और ज्यादा दिखाते तो और अच्छा होता। तो ओवरऑल पिक्चर यंग जनरेशन के लिए बनी है जिनको रोम कॉम स्पेशली देखना पसंद है। तो हमने तो सब देख लिया है तो मुझे तो उस हिसाब से थोड़ी सी ओवर हाइप लगी, लेकिन मे बी Malayalam जिनको अच्छे से आती है उनको वो डायलॉग्स, वो कॉमेडी ज़्यादा हिट करे कंपैरेटिवली इसके हिंदी डब वर्जन में, क्योंकि हिंदी डब वर्जन के डायलॉग्स मुझे ओके ओके ही लगे। बट ओवरऑल मूवी अच्छी थी एंड अगर आप अभी देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे। नेक्स्ट मैंने जो मूवी देखी ना उसकी IMDb रेटिंग है 8.5 एंड मैंने ये मूवी Malayalam में देखी और इसकी स्टोरी फॉलो करती है चार भाइयों की लाइफ जो आपस में साथ रहते तो हैं लेकिन कुछ ना कुछ खटपट इनके बीच में चलती रहती है due to various reasons. But जैसे जैसे लाइफ की सिचुएशंस और स्ट्रगल्स आते हैं तो ये चारों आपस में एक दूसरे को कैसे सपोर्ट करते हैं वो इस 2 आवर 15 मिनट्स की मूवी में दिखाया गया है। तो अगर अब तक गेस नहीं कर पाए तो मैं बात कर रही हूँ kumbalangi nights की। तो I think Kumbalangi, Kambalangi, I don't know. Please feel free to correct me if I am wrong. I know मैंने लास्ट वीडियो में क्या गलती करी थी, Illuminati, तो मैं वो रिपीट नहीं करना चाहती हूँ। I think it's kumbalangi nights, बता देना कमेंट्स में। तो मैं एक बार तो कोची गई हूँ एंड मैंने इस टाइप का कोची वहां पे नहीं देखा, तो मुझे नहीं पता कि कुंबलंगी एग्जैक्टली कहाँ पड़ता है, but I would love to explore now, क्योंकि मूवी में जिस तरीके से दिखाया गया ना वो बहुत ही प्यारा लगता है। एंड जैसे premalu में हैदराबाद सिटी को अच्छे से दिखाया गया है, ऐसे यहाँ पे कुंबलंगी जो एक आइलैंड है वो बहुत अच्छे से दिखाया गया है। जो भी विजुअल्स है ना, ऐसा लगता है जैसे आपके सामने कोई सीनरी चल रही है। एंड एक चीज जो मुझे रियलाइज हुई है ना वो ये कि सिंपल सी स्टोरी को भी कैसे अच्छे से दिखाना है ना, वो चीज Malayalam Movies को बहुत अच्छे से आता है। जो स्टोरी टेलिंग है, जो डायरेक्शन है, आपको एक एक सीन पे एकदम हुक्ड रखता है। एंड अगेन यहाँ पे भी जो Songs और जो म्यूजिकल स्कोर था ना, एक नंबर, मतलब समझ में नहीं आता लेकिन कानों को एकदम सुकून दे जाता है। स्पेशली एक रोमांटिक सॉन्ग आता है बीच में, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे उसका नाम तो नहीं पता, अगर आपको पता है तो प्लीज comment सेक्शन में बता देना, अदरवाइज मुझे मूवी में ढूंढना पड़ेगा। एंड यहाँ पे भी वही एक्टर्स हैं जिनको मैंने manjummel boys में देखा था, सौबिन शाहिर एंड श्रीनाथ भसी, और दोनों का ही परफॉर्मेंस इस मूवी में भी बहुत आउटस्टैंडिंग है। आई मीन श्रीनाथ भसी, इनका एक भी डायलॉग नहीं है पिक्चर में, रीजन मैं नहीं बताऊंगी, लेकिन इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस। एंड इनके अलावा जिनका परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग था, मतलब you guys were right, fahadh faasil is a genius. क्या ही एक्सप्रेशंस, मतलब उन्होंने प्ले किया है एक कैरेक्टर शमी का, जो कि एक नेगेटिव और एक विलेनस कैरेक्टर है, लेकिन जो उन्होंने कैरी किया उस कैरेक्टर को, जो इंट्रोडक्शन सीन ही आता है ना, रेमंड द कंप्लीट मैन, अगर आपने मूवी देख रखी होगी तो आप समझ जाओगे, अगर नहीं देख रखी होगी तो I recommend you to really really watch it. And specially fahadh faasil की परफॉर्मेंस को देखो। तो kumbalangi nights ओवरऑल मुझे एक बहुत ही हार्ट वार्मिंग और एक फील गुड मूवी लगी, जिसमें ह्यूमन इमोशंस एंड रिलेशंस को बहुत अच्छे से दिखाया है। एंड अगर आप भी देखना चाहते हो तो अभी अवेलेबल है अमेजॉन प्राइम वीडियो पे, अभी Malayalam में ही अवेलेबल है बट सबटाइटल्स के साथ, तो समझ में आ जाएगी। और थर्ड मूवी जो मैंने देखी ना वो एकदम ही अलग जॉनर की थी।
एक horror थ्रिलर मूवी जिसका नाम मैंने बहुत सुन रखा था एंड फाइनली मैंने ये मूवी देखी हिंदी डब में और इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.9। लेकिन ये मूवी मुझे एकदम ही आउटस्टैंडिंग लगी। मैं बात कर रही हूँ bramayugam मूवी की। एंड इमेजिन दो घंटे 20 मिनट की ये मूवी है, पूरी movie black and white shot है, horror थ्रिलर फिक्शनल स्टोरी है, मतलब रियल स्टोरी नहीं है, और तो और पिक्चर की कहानी भी सेवनटीन सेंचुरी की सेट है। तो जब मैंने मूवी देखनी स्टार्ट करी तो मुझे ये चीज समझ में नहीं आई कि लोग इसे इतना ज्यादा रिकमेंड क्यों कर रहे थे, मतलब पिक्चर में ऐसा क्या ही होगा ना जो पहले कभी ना देखा हो। लेकिन यहीं पे ये मूवी सरप्राइज करती है एंड थैंक गॉड मैंने तो दिन में देखी, क्योंकि मैं वैसे ही horror movies कम प्रेफर करती हूँ। एंड जो माहौल ये मूवी बिल्ड करती है ना, स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन धीरे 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 स्टोरी अनफोल्ड होती है एंड अपनी मिस्ट्री बना के रखती है। इतनी ज्यादा इंटेंस और ग्रिपिंग है, हर एक सीन के बाद आपको लगता है कि अब नेक्स्ट क्या होगा और जो आप देख रहे हो वो एक्चुअल में रियल है भी या नहीं। तो स्टोरी से रिलेटेड तो मैं कोई स्पॉइलर नहीं दे सकती, लेकिन एक्टर mamooty क्या परफॉर्मेंस दी है भाई, मतलब उनका कैरेक्टर और उनका परफॉर्मेंस और उनका screen presence black and white में आज के टाइम पे भी अगर कोई एंटरटेन ऐसे कर सकता है तो मेरे पास वर्ड्स नहीं है डिस्क्राइब करने के लिए। एंड जो ये पिक्चर टेंशन और सस्पेंस बिल्ड करती है, सबसे बड़ा रोल इसका बैकग्राउंड म्यूजिक एंड इसकी सिनेमाटोग्राफी। मतलब कहीं पे भी कैमरा पूरा 360 डिग्री घूम जा रहा है, अपसाइड डाउन शॉट्स आ रहे हैं एंड पिक्चर में कोई भूत नहीं है, लेकिन ऐसे horror एलिमेंट्स डाले गए हैं ना जो आपको वो एक अनईजीनेस वाली फीलिंग देते हैं। एंड सरप्राइजिंगली पूरी पिक्चर में सिर्फ तीन मेन एक्टर्स हैं। एक तो एक्टर mamooty हो गए एंड mamooty सर के अलावा भी जो दोनों एक्टर्स हैं उनका परफॉर्मेंस भी भाई बहुत जबरदस्त। एंड जो पूरा horror एनवायरनमेंट बिल्ड होता है ना, उसमें सिनेमाटोग्राफी के अलावा जो सबसे बड़ा रोल है वो है इसके बैकग्राउंड म्यूजिक का। एंड मैंने टी डब्ल्यू एस लगा के ये मूवी देखी तो जो भी छोटी से छोटी साउंड थी वो मुझे सुनाई दे रही थी। लेफ्ट राइट एकदम फुल एक्सपीरियंस हो रहे थे, एकदम ही थिएटर वाला एक्सपीरियंस। और मूवी का फर्स्ट हाफ कुछ लोगों को स्लो लग सकता है, लेकिन जैसे जैसे पिक्चर क्लाइमैक्स तक पहुंचती है एंड जो क्लाइमैक्स निकल के आता है भाई वो तो आपको एकदम ही सरप्राइज कर देगा, इस बात की तो गारंटी है। एंड एक चीज और, अगर आपको जंप स्केयर ज्यादा पसंद है या आपको भूत वगैरह की मूवी ज्यादा इंट्रीग करती है तो आपको इसमें वो नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपको तुम्बाड पसंद आई थी ना तो आपको ये भी डेफिनेटली पसंद आएगी। एंड अगर देखना चाहते हो ना तो अभी अवेलेबल है सोनी लिव पे, वहां पे जाके देख सकते हो। तो एक बार फिर से thank you for all the suggestions. मुझे वैसे तो तीनों मूवीज अच्छी लगी, लेकिन अगर मुझे रेट ही करना हो तो नारी मीटर पे रेट करते हैं। मुझे सबसे अच्छी लगी bramayugam, नेक्स्ट मुझे जो अच्छी लगी वो थी kumbalangi nights, एंड इन दोनों के बाद मुझे अच्छी लगी premalu. आपके और मेरे थॉट्स थोड़े वेरी भी कर सकते हैं क्योंकि देखो हर किसी का अपना अपना अलग ओपिनियन होता है। एंड अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो। एंड अगर इस टाइप का कंटेंट देखना पसंद करते हो तो चैनल को फॉलो भी कर सकते हो। और अगर हमारे लिए कोई फीडबैक या सजेशन है तो वो comment सेक्शन में जरूर बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Good bye.
I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal.